हेलो गाइस, मेरा नाम है Bipin और आप देख रहे हैं गाइस Tech Ments। तो गाइस आज आप लोगों को मैं बताऊंगा कि कैसे आप अपने you tube channel को हैक होने से भी बचा सकते हैं और आपका पूरा जो ब्राउज़र सिस्टम है यानी you tube का उसको सेफ रख सकते हैं, यानी you tube ही नहीं और सेटअप भी, क्योंकि Chrome browser में कुछ ऐसे ऐसे फीचर होते हैं जो आपको पता नहीं होते। तो गाइस आज मैं आप लोगों को इसी video में पूरी नॉलेज देने वाला हूँ, तो बस बने रहिए video के साथ और video पसंद वीडियोस को लाइक कीजिए। तो चलिए अब चलते हैं मोबाइल के मेन स्क्रीन पर और आपको वहाँ से
तो गाइस अब मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल के मेन स्क्रीन पे, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा कि जो Chrome browser है उसकी सारी सेटिंग जिसके थ्रू आप अपने कुछ भी अकाउंट हो, जैसे क्योंकि बहुत सारे ब्राउज़रों में यही काम होता है, कभी आप अपने you tube channel को वहाँ से लॉगिन कर लेते हो तो आपका चैनल हैक होने की प्रॉब्लम हो सकती है या आपके साथ कुछ और और प्रॉब्लम, ठीक है, आपका डाटा चोरी हो सकता है। तो गाइस कुछ Chrome browser की आज मैं आपको secret trick बताने वाला हूँ, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले आपको अपना Chrome browser ओपन कर लेना है, उसके बाद आपको सिंपली थ्री डॉट पे क्लिक करना है। ओके, अब आपको यहाँ से क्या करना है, सबसे पहले जो कुछ सेटिंग है वो मोस्ट मोस्ट मैं बता देता हूँ। आपको यहाँ पे सेटिंग पे जाना है, आपको क्या करना है, जो ये सिंक होता है इसको आपको ओपन ही रखना है। फिर आप यहाँ से देख रहे हैं यहाँ पे एक है पासवर्ड का ऑप्शन। अब इसमें आप कोई भी पासवर्ड जो देखिए आप सेव पासवर्ड ऑन नहीं होना चाहिए, आपको हर समय इसको ऑफ ही रखना चाहिए। और देखिए जो ऑटो साइन इन है, मतलब इसका है कि आप जैसे किसी भी आपने कभी इसमें ऑटो यानी आपने कभी फेसबुक इसमें लॉगिन किया और उसमें हम आपने दोबारा पासवर्ड तो आपसे मांगेगा अगर आपने सेव पासवर्ड बंद किया है, बट आप इसको ऑटो साइन इन हो, मैं कहूँगा कि आप इसको भी ऑन मत रखिए, ठीक है। तो यह हुई फर्स्ट सेटिंग जो आपके हैकर से बहुत सारी सुरक्षा देगी। फिर बैक जाएंगे, फिर पासवर्ड के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है जो प्राइवेसी वाला ऑप्शन है। प्राइवेसी में आपको यहाँ पे देख लीजिए एक ऑप्शन आ रहा डोंट ट्रैक, ये आपका ऑफ होगा तो आपको इसको ऑन करना है, ठीक है, इसको आपको ज़रूर ऑन करना है। इसका मतलब यह है कि आपका अगर chrome का ब्राउज़र आप अगर इसको ऑफ रखेंगे तो आपकी यानी chrome के आप कुछ भी सर्च कर रहे हो उस पर chrome की नज़र नहीं होगी। इसको ऑन रखिए जिससे कि आपके अगर आपके Chrome browser के साथ कुछ इलीगल एक्टिविटी हो रही तो chrome उस पर नज़र रखेगा और उसको डिसेबल करेगा, ठीक है। तो इसके बाद एक यहाँ पे आता है क्लियर ब्राउजिंग डाटा। तो गाइस जो ये है इसमें आपको हर समय कभी भी आपको ब्राउज़र खोलें तो जैसे यहाँ से देखिए ऑल टाइम का सिलेक्ट करें और क्लियर डाटा कर दें, ये आपका पूरा ब्राउजिंग क्लियर हो जाएगा। फिर यहाँ से बैक जाएंगे, फिर आप यहाँ से देखिए एक ऑप्शन आ रहा site setting. Okay, site setting में क्लिक करेंगे, यह है कुकीज़। कुकीज़ में क्या होता है कि आप कुछ भी जैसे ब्राउज़र आपने ओपन कर लिए तो कुकीज़ में ये आपका ऑलरेडी सेव कर लेता है। और आपका सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट वर्क ये है कि आपको कुकीज़ को जैसे ऑन रखना है, ठीक है। और जो इसको आपको टिक मार्क नहीं करना है कभी भी गलती से, इसको आपको अनटिक ही रहने देना है, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है अगर आप इसको टिक दे देंगे तो आप इसमें बहुत सारी थर्ड पार्टी जो एप्लीकेशन होती है, जैसे आपको किसी ने आपको लिंक के थ्रू इसको चैनल को हैक करने की कुछ कोशिश की तो वो थर्ड पार्टी इसमें एसेस नहीं कर पाएगी, ठीक है। अब दूसरी और सेटिंग क्या है, तो आपने ये देखा। अब जैसे आपने ये सारे पढ़ लिए, इसके बाद बैक जाऊंगा तो फिर और इसमें फिर आप जैसे कुछ ऐसी चीज़ होती है जो आप सर्च करना चाहते हैं बट वो आपकी हिस्ट्री पे सेव ना हो, तो आप जैसे क्या करेंगे, न्यू इनकॉग्निटो टैब, इसमें आप यहाँ से ऊपर सर्च करेंगे तो जैसे आप कुछ भी सर्च कर लें, ठीक है, तो आप यहाँ से इसको सर्च करेंगे, नहीं आपकी ये कुछ हिस्ट्री में सेव नहीं होगी, ठीक है। तो आप यहाँ से इसको सर्च कर सकते हैं और ये आपके में हिस्ट्री में सेव नहीं होगा, ठीक है। तो आपको जैसे यहाँ से बैक जाना है, फिर आप इसको यहाँ से यहाँ आप अपनी हिस्ट्री पे जाएंगे तो आपकी हिस्ट्री पे ये सेव नहीं होगा, ओके, क्योंकि ये इनकॉग्निटो है, ठीक है। फिर इसको आप यहाँ से क्लोज इनकॉग्निटो टैब, फिर इसके बाद आपका कुछ और ऑप्शन है वो बता रहा हूँ। फिर जैसे कभी क्या होता है कि आप लोग कुछ ऑफलाइन में आपके पास टाइम नहीं होता या आप किसी के बारे में व्लॉग पढ़ना चाहते हैं तो वो आपको ऑफलाइन डाउनलोड करने का ऑप्शन भी मिलता है। इससे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, ये देखिए ये आपका ऑप्शन है, ये आपका डाउनलोड हो रहा है डिटेल्स। इसको आप अपनी जैसे आपका डाटा बंद हो गया तो इसके बाद भी आप इसको ओपन करके पढ़ सकते हैं, यानी जब आपके पास टाइम हो, ठीक है। तो यह है सेटिंग। तो गाइज़ यह था आज आप लोगों के लिए बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट, यानी जो यूट्यूबर हैं या कुछ अपना ब्लॉग लिखते हैं वो आ, आपने क्या कहते हैं वो अपने क्रोम पे आते हैं और वो यहाँ से सीधे कभी-कभी हैक हो जाता है, ठीक है। तो यार यह है जो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एक इसके बाद मैं बताऊंगा कि आपको क्रोम के थ्रू कैसे हैक किया जाता है, जो नेक्स्ट video होगी इस पे पर्टिकुलर होगी, ठीक है। तो गाइज़ बस इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए चैनल को यार ज़रूर सब्सक्राइब।